हाय गाइस, वापस आ गया एक और नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Ringke air sports and bezel styling combo kit Galaxy Watch 4 के लिए। तो पहले तो हम इसको गैलेक्सी watch 4 पे डाल के देखेंगे कि ये कैसे लगता है, कैसे हम इंस्टॉल करते हैं, इंस्टॉलेशन प्रोसेस देखेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे कि ये आपके लिए अच्छा रहेगा कि नहीं, आ, क्या आप इससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं और इसके क्या क्या आपको कंपैटिबिलिटी इश्यूज हो सकते हैं या क्या प्रॉब्लम्स आपको इसके साथ मिल सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे वीडियो के एंड में। तो चलिए पहले इंस्टॉल करके देखते हैं, उसके बाद बाकी बातें करते हैं। ओके, इसको खोल के देखते हैं। तो ये है एयर स्पोर्ट्स और ये है बेजल। सो नीचे पहले आप एयर स्पोर्ट्स डालेंगे, उसके बाद उसके ऊपर एयर बेजल आप एक्चुअली Bezel Styling आप चिपकाएंगे। ये एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे का मिलता है। ऑनलाइन आपको ये एक हज़ार आठ सौ आठ सौ निन्यानवे में मिलेगा, मतलब सौ रुपये कम, ज़्यादा डिस्काउंट नहीं है। तो ये है बेजल, ये एलुमिनियम का बना हुआ है, तो इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है और ये पूरा रबर का बना हुआ है। तो चलिए इसको फिट करते हैं वॉच पे पहले। तो इसको फिट करने के लिए आपको पहले तो वॉच का स्ट्रैप उतारना पड़ेगा। तो इसको उतारना बहुत आसान है। अब चलिए इसको डालते हैं। अब इसको डालने के लिए आपको एक साइड से इसको पहले अंदर स्लिप करना है, उसके बाद एक तरफ से पहले एक आ, कोने को अंदर डालना है, उसके बाद दूसरे साइड को पहले अच्छे से ऊपर खींच के फिर लास्ट कोने को आपको खींच के डालना पड़ेगा। इसमें थोड़ी सी मेहनत लगेगी पर ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और ये डल गया, तो ये आसान था। अब वापस स्ट्रैप्स डाल देते हैं। तो स्ट्रैप डालना भी बहुत ही आसान है। अब देखते हैं स्ट्रैप डालने के बाद ये कैसा दिखता है। तो ये है इसका लुक। अगर आप सिर्फ एयर स्पोर्ट्स डाल रहे हैं तो ये पूरा का पूरा एक कवरिंग है, पर आ, हम इसमें अभी बेजल डालेंगे। तो पहले हम साइड्स को थोड़ा क्लीन कर लेते हैं, ये कपड़ा इसके साथ नहीं आता। अब आ, इसके नीचे स्टिकर है, सो आपको ये उतारना पड़ेगा, डबल साइड स्टिकर है इस पर। अब इसको अलाइन करके हम वॉच पे लगाएंगे। अब अलाइन कर लिया मैंने, तो ये सिंबल ऊपर आना चाहिए और ऐसे लगाना है और इसको थोड़ा सा दबाना है, बस हो गया। सो इतना आसान था इसको डालना। तो ऐसा दिखेगा अब। अब डब्बा आपके साइड में पड़ा है, अब आपको दिख रहा है watch 4 एक्चुअली कैसा दिखता है और अब कैसा दिख रहा है। तो दिखने में बहुत ही ब्यूटीफुल हो गया है, मतलब दिखने में बहुत ही अच्छा है।
होपफुली आपको अच्छा लगा। ओके, तो आपने वीडियो देख लिया, तो अब देख अब बात करते हैं कि आ, मुझे कैसा लगा, मेरा क्या ओपिनियन है। सो बेसिकली ये कम्प्लीटली कवर्ड है हर तरफ से। सो, इसका ये जो रबर पार्ट है ये आ, आपके घड़ी को सेफ रखेगा। सिर्फ इतना सा जो पार्ट है वो बाहर निकलता है चारों तरफ से, उसके अलावा बाकी सब कवर्ड है। अब इसके वजह से अब आप स्ट्रैप्स चेंज कर सकते हैं, कोई भी आप स्ट्रैप डाल सकते हो, आ, आपको स्ट्रैप्स में कोई इशू नहीं आएगा। दूसरा आ, इसकी चार्जिंग में भी आपको कोई इशू नहीं आएगा। जो मैग्नेटिक चार्जर है आराम से इस पर चिपक जाता है, क्योंकि ये जो है सिर्फ यहाँ तक है, आगे तक नहीं आ रहा, तो वो प्रॉब्लम नहीं आता। आपके स्किन को इरिटेशन भी नहीं होता, ये आपको ज़्यादा टच नहीं करता, कोई इशू नहीं आता। दूसरा इसका heart monitor, heart rate monitor और इसका ऑक्सीजन सेंसर और इसका बी एम आई कैलकुलेटर और इसका मतलब सारे सेंसर जो है वो अच्छे से खुले हैं और वो बीच में इनको इसको डालने के बाद उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आता। अब आगे से भी ये बेजल वाला जो एरिया है ये ज़्यादा अंदर नहीं आता, इस वजह से अगर आप टेम्पर ग्लास भी डाल रहे हैं, तो इसमें अभी टेम्पर ग्लास डाला हुआ है मैंने, टेम्पर ग्लास भी डाले तो इसको कोई इशू नहीं होता, टेम्पर ग्लास को धक्का मार के बाहर नहीं निकालता। बस एक प्रॉब्लम मुझे जो हुआ वो था इसका, जब मैं बी एम आई कैलकुलेशन कर रहा था ये डालने के बाद, अब जब मैं इसको ऐसे छू रहा हूँ तो ये बेजल पे मेरी उंगलियां टच हो रही है और वो शॉर्ट हो रहा है, सो उस वजह से मेरे को एरर आ रहा था बीच में। तो अब मुझे ऐसे एंगल करके थोड़ा सा ऐसे टच करना पड़ता है जहाँ पे ना मैं अपने बॉडी, अपने हाथ को टच करूँ और ना मैं इस बेजल को टच करूँ, बीच में ऐसे एंगल करके डालना पड़ेगा। तो वो एक मुझे बेजल का प्रॉब्लम लगा, क्योंकि ये मेटल बेजल है, तो जैसे ही आप उंगली दोनों इस पर भी टच कर देंगे तो वो सर्किट बना देता है, तो वो प्रॉब्लम आपको आएगा। अब ये डालने के बाद आप इसको इतनी आसानी से निकाल नहीं सकते, क्योंकि ये बेजल जो है चिपकता है इसके ऊपर। ये रबर वाला पार्ट तो मोड़ मोड़ के हमको निकालना पड़ता है, बेजल मुड़ता नहीं है क्योंकि अल्यूमिनियम का है। अब अगर आपके पास ऐसे एक और, जैसे मैंने ये भी ले रखा है रगड़ वाला, जैसे मैं अगर अपने ट्रैकिंग वगैरह और बाइकिंग और उन सब चीज़ों में यूज़ करना चाहता हूँ तो मैं ये यूज़ करना चाहता हूँ, पर नॉर्मल यूसेज के लिए मैं ये यूज़ करना चाहता हूँ। अब मैं इसको चेंज नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि ये बेजल डालने के बाद अब मुझे अगर ये डालना है तो पहले तो मुझे बेजल जो इसमें चिपकाया हुआ है वो मुझे निकालना पड़ेगा, तो गम गया। आ, उसके बाद मैं रबर निकाल के मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ। उसके बाद जब मैं इसको ये वापस डालना पड़ेगा, ये डाल के फिर से मुझे इस पर डबल साइडेड टेप पतला वाला डाल के मेरे को वापस चिपकाना पड़ेगा, तो वो मुझे बार बार करना पड़ेगा। वो चीज़ मुझे अच्छा नहीं लगा। कोई एक आसान तरीका होना चाहिए था इसको इसके साथ अटैच करने का सिवाय चिपकाने के, क्योंकि अब मैं इसको एक बार डाल दूं मैं इसको निकाल नहीं पाऊंगा इतनी आसानी से दूसरा वाला डालने के लिए। तो अगर आपको लेना है कोई इन दोनों में से कोई एक, तो आप एक चूज़ करें, तो आ, क्योंकि आपको भी अब पता चल गया कि इसमें थोड़ा मुश्किल होगा निकालना डालना, आ, तो इसका भी मैं वीडियो डालने वाला हूँ, इसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, तो आप आ, वो देख सकते हैं कि आ, ये कैसा लगता है। आ, फिर आप कंपेयर करके बता सकते हैं अपने आप को कि आपको दोनों में से कौन सा अच्छा लग रहा है और आपको कौन सा लेना चाहिए। तो इतना ही इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ SUBSCRIBE कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ। Bye bye.